दोस्तों, आज की जो वैकेंसी है वो एनजीओ के तरफ से निकाली गई है। दोस्तों, एनजीओ का नाम बताने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको एनजीओ की तरफ से निकाली गई सारी वैकेंसी के बारे में बताएंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। और दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर प्रतिदिन आपको इसी प्रकार के जॉब से संबंधित वीडियो देखने को मिलेंगे। दोस्तों, सरकार के तरफ से रजिस्टर्ड NGO सप्त सिंधु नवचेतन फाउंडेशन के तरफ से टोटल पंद्रह अलग अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों, जिसे आप अपने ज़िले, ब्लॉक और पंचायत में रहकर इस कार्य को आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, पोस्ट का नाम बताने से पहले हम आपको ये बता दें कि आपको इसमें कार्य क्या करने हैं। दोस्तों, आपके अपने वार्ड, ग्राम पंचायत, प्रखंड और जिला स्तर पर आपके क्षेत्र में शिक्षा, स्वास्थ्य व स्वच्छता में सुधार लाने व आपके समाज को सशक्त बनाने जैसे सामाजिक क्षेत्र में कार्य को करने हैं। और दोस्तों, अगर आप और अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं इस एनजीओ के बारे में तो आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट से इसके बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम आपको ये बता दें कि कौन-कौन से पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है और कौन-कौन से लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, इस एनजीओ की तरफ से कुल पंद्रह अलग-अलग पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों, पहला जो पोस्ट है वह है आपका चपरासी का, और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका 10th पास रखा गया है। और इस पोस्ट के लिए जो आपको सैलरी दिया जाएगा वो आपको पाँच हज़ार रुपये प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। और इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा वो इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। दोस्तों, दूसरा जो पोस्ट है वो है आपका स्वागती का, और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेन प्लस टू रखा गया है। और इस पोस्ट के लिए जो आपको सैलरी दिया जाएगा वो आपको सात हज़ार सात सौ रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। और इस पोस्ट के लिए भी आपका सिलेक्शन एक इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। दोस्तों, तीसरा जो पोस्ट है वो है आपका लिपिक का, और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेन प्लस टू रखा गया है। और इस पोस्ट के लिए जो आपको सैलरी दिया जाएगा वो आपको दस हज़ार रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। और इस पोस्ट के लिए भी आपका सिलेक्शन एक इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। दोस्तों, चौथा जो पोस्ट है वो है आपका प्रमुख लिपिक का, और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका ग्रेजुएशन रखा गया है। और इस पोस्ट के लिए आपको बारह हज़ार रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। दोस्तों, इस पोस्ट में आपका जो सिलेक्शन होगा वो इंटरव्यू और एक एग्जाम के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। दोस्तों, पांचवा जो पोस्ट है वो है आपका पंचायत समन्वय का, और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका 10th पास रखा गया है। और इस पोस्ट के लिए जो आपको सैलरी दिया जाएगा वो आपको छः हज़ार पाँच सौ रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। और इस पोस्ट के लिए जो आपका सिलेक्शन होगा वो एक इंटरव्यू और एग्जाम के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। दोस्तों, छठा जो पोस्ट है वो है आपका जिला समन्वय का, और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका ग्रेजुएशन रखा गया है। और इस पोस्ट के लिए आपको अट्ठारह हज़ार रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। दोस्तों, इस पोस्ट में जो आपका सिलेक्शन होगा वो एक इंटरव्यू और एग्जाम के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा।
दोस्तों सातवां जो पोस्ट है वह है आपका सहायक जिला समन्वयक है और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका ग्रेजुएशन रखा गया है और इस पोस्ट के लिए आपको पंद्रह हज़ार रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। दोस्तों आठवां जो पोस्ट है वह है आपका प्रखंड समन्वयक का और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका ग्रेजुएशन रखा गया है और इस पोस्ट के लिए आपको बारह हज़ार पाँच सौ रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। दोस्तों नौवां जो पोस्ट है वह है सहायक प्रखंड प्रबंधक का और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेन प्लस टू रखा गया है और इस पोस्ट के लिए आपको छः हज़ार रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। दोस्तों दसवां जो पोस्ट है वह है आपका पंचायत शिक्षिका का और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेंथ पास रखा गया है और इस पोस्ट के लिए आपको पाँच हज़ार रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। दोस्तों ग्यारहवां जो पोस्ट है वह है आपका ग्राम शिक्षिका का और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेंथ पास रखा गया है और इस पोस्ट के लिए आपको तीन हज़ार रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। दोस्तों अगला जो पोस्ट है वह है आपका वार्ड शिक्षिका का और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका टेंथ पास रखा गया है और इस पोस्ट के लिए आपको पंद्रह सौ रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। दोस्तों अगला जो पोस्ट है वो है आपका प्रशिक्षक का और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका ग्रेजुएशन रखा गया है, यानी कि अगर आप साइंस से ग्रेजुएशन किए हैं तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस पोस्ट के लिए जो आपको सैलरी दिया जाएगा वो आपको चौदह हज़ार रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। दोस्तों अगला जो पोस्ट है वो है आपका कार्यालय प्रबंधक का और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका ग्रेजुएशन रखा गया है और इस पोस्ट के लिए आपको बारह हज़ार रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। दोस्तों लास्ट जो पोस्ट है वो है आपका ए एन एम का और इस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका ए एन एम रखा गया है और इस पोस्ट के लिए आपको दस हज़ार रुपया प्रति माह सैलरी दिया जाएगा। तो दोस्तों आप अपने हिसाब से इस पोस्ट के लिए आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इस पोस्ट के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट से इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं या फिर आप इसके ऑफिस में जाकर इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं या फिर जो मोबाइल नंबर दिया गया है आप इस मोबाइल नंबर के ज़रिए इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों इसका जो ऑफिस है वो है आपका मथुरापुर, समस्तीपुर, बिहार। और दोस्तों यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया गया है, तो आप इसके ऑफिस के ज़रिए या फिर कॉन्टैक्ट नंबर के ज़रिए इसके बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।